हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे आज की वीडियो लेसन में हम सीखने वाले हैं फ्रेजल वर्प्स विद राइट तो चलिए शुरू करते हैं यानि कि किसी संस्था को टीवी स्टेशन को रेडियो स्टेशन को पत्र भेजना यानि कि आप इंडिवीजियली किसी को कुछ नहीं लिख रहे हैं आप एक ओर्गेनाईजेशन को लिख रहे हैं write in का दूसरा मतलब है to add something in a story or play यानि कि किसी नाटक और कहानी में और लाइने लिखना यानि कि वो पहले से लिखा हुआ है आप उसमें कुछ और add करते हैं तो भी हम write in phrasal verb का use करेंगे अब इसके कुछ example देख लेते हैं I'm going to write in a play for nature I will write in to the news to complain अगली phrasal verb है write down means to write something on a piece of paper or notebook यानि कि paper या किसी notebook में कुछ लिखना example write it down in your notebook इसे अपनी notebook में लिखे अगली phrasal verb है write out क्या है write out meaning when you have written something completely यानि जब आपने विस्तार से कुछ लिखा है अब इसे example से समझते हैं let me write out my own opinion about this new dress मुझे इस नई dress के बारे में मेरे opinion लिखने दो यानि कि इस नई dress से related जो भी महतपून information है आप वो सारी लिखते हैं write up means a written article giving an opinion or review of something यानि किसी चीज की राय या समिक्षा देने वाला लिखित लेक write up का दूसरा मतलब होता है an official warning यानि आधिकारिक चेताउनी अब इस example से समझते हैं please write up something about our YouTube channel दूसरा example ले लेते हैं my son got written up from school because of misbehave अगली phrasal verb है write back इसका मतलब होता है to send a reply to someone who has sent you a letter यानि अगर किसी ने आपको पत्र भेजा है उसको जवाब देना यानि कि किसी ने आपको कुछ text किया है आप उसका reply करते हैं अब इसे example से समझते हैं I texted him but he didn't text me back expression written consent means a permission for something that is given in written यानि लिखित में दी गई किसी चीज की अनुमती अब इसे example से समझते है you can go there with the expression written consent from Akbar तो friends ये थी हमारी आज की वीडियो I hope आपको पसंद आई हो अगर पसंद आई हो तो like and share करना मत भूलिए subscribe कर दीजे मेरे चैनल को अगर आप मेरे चैनल पर नए है hit कर दीजे bell icon को जिससे कि आपको मेरी आने वाली सभी वीडियो की notification मिलती रहे फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ till then बाई बाई